आप सभी का आपके अपने YouTube channel super concept classes में स्वागत है। और जैक बोर्ड के सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है जो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। जैसे कि आप लोग यहां पर एक नोटिस देख पा रहे हैं और ये जो नोटिस है स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा जारी किया गया है और यहाँ पर जैक भी लिखा गया है। देखिए एक्चुअल में ये जो नोटिस है यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि इस साल आप लोगों का एग्जाम का पैटर्न क्या होने वाला है और एग्जाम किस प्रकार से होगा। जैसे पहले आपका टर्म वन में एग्जाम होना था, टर्म टू में एग्जाम होना था, दोनों एग्जाम अलग अलग होना था। तो इस बार का जो एग्जाम होगा किस प्रकार से होगा, और देखिए जैसे कि आपको पता भी होगा, और देखिए पहले तो नोटिफिकेशन में ये चीज़ पहले भी बताया गया है, लेकिन यहाँ पर और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है क्या देखिए, जैसे कि यहाँ पर क्लास एट हो गया, नाइन हो गया और इलेवन हो गया, इन तीनों क्लास का जो एग्जाम होगा एक साथ होगा, ठीक है। और क्लास टेन का और क्लास ट्वेल्व का जो एग्जाम होगा एक साथ होगा, और कब होगा इसी वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। और जैसे कि आज के पेपर में दिया गया है कि कल आप लोगों का शायद मॉडल सेट आ जाए, यानी कि मॉडल पेपर आ जाए। अगर मॉडल पेपर आ जाएगा तो मॉडल पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन आपको इसी चैनल पर कराया जाएगा। इसलिए अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। और अगर आपको अगर ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए और जितना हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो देखिए जैसे आप लोग देख पा रहे हैं, और ये एकदम ऑफिशियल है, कोई फेक अपडेट नहीं है। और यहाँ पर देखिए कि कौन कौन से अभी जिलों में, जैसे कि क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व का स्कूल चल रहा है और किस किस जिलों में क्लास नाइन से लेकर क्लास ट्वेल्व का चल रहा है, जो भी हो इस सब के बारे में हमें उतना ध्यान नहीं देना है। जो हमारे काम का चीज़ है उसी को देखेंगे, ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो पहला पॉइंट है इसको समझिए क्या दिया गया है कि कक्षा 10 एवं कक्षा 12 की वार्षिक परीक्षा का आयोजन माह मार्च 2022 के अंतिम सप्ताह में अनिवार्य रूप से प्रारंभ किया जाए। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं साफ साफ लिखा गया है कि क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का जो आप लोगों का जो एग्जाम होने वाला है कब होगा, तो मार्च महीना का जो अंतिम सप्ताह होने वाला है, अंतिम सप्ताह में इसका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। और देखिए मैंने आपको पहले ही बताया कि क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का जो एग्जाम होगा एक साथ स्टार्ट होगा। और देखिए क्लास एट का, क्लास नाइन का और क्लास इलेवन का जो एग्जाम होगा, इन तीनों क्लास का एग्जाम एक साथ स्टार्ट होगा। तो बात ये रहा कि सर क्लास एट, नाइन और इलेवन का हमारा एग्जाम कब से स्टार्ट होगा, तो इसको भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, केवल आप लोग आप लोग वीडियो पर बने रहें, ठीक है। तो देखिए आगे यहाँ पर एक बात तो क्लियर हो गया कि यहाँ पर जो टेंथ और ट्वेल्थ का जो एग्जाम होने वाला है, जो मार्च का जो अंतिम सप्ताह है, अंतिम सप्ताह में इसका एग्जाम होगा। उपरोक्त दोनों कक्षाओं की परीक्षा में प्रत्येक विषयों की परीक्षा के बीच कम से कम एक दिन का अंतराल दिया जाएगा। यहाँ पर देखिए दोनों कक्षाओं का जो एग्जाम होने वाला है, और यहाँ पर देखिए ऐसा नहीं होगा कि एक ही दिन में आपका दो सब्जेक्ट तीन सब्जेक्ट का एग्जाम हो जाए, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पर जिस भी सब्जेक्ट का एग्जाम होगा, देखिए ना प्रत्येक विषय यानी कि एवरी सब्जेक्ट, यानी प्रत्येक सब्जेक्ट का जो भी एग्जाम होगा आपको बीच बीच में गैप मिलेगा। जैसे कि मान के चलिए आज कोई एक सब्जेक्ट का एग्जाम हो गया तो आपको यहाँ से एक या दो दिन का गैप मिलेगा, फिर आपका दूसरा सब्जेक्ट का एग्जाम होगा। तो कुछ इस प्रकार से होता है। ऐसा नहीं होगा कि आज आपको एक एग्जाम देना है, कल आपको एक देना है, परसों आपको एक देना है, ऐसा नहीं होता है। बीच बीच में आपको गैपिंग मिलेगा। जैसे कि पहले बोला गया था कि ऐसा गैपिंग नहीं मिलेगा, दो या तीन दिन में आप लोगों का एग्जाम खत्म हो जाएगा, लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर आपको गैपिंग मिलने वाला है, टाइम मिलने वाला है। आगे देखिए और बात को समझिए। यहाँ पर आगे देखिए क्या दिया गया है, और जो तीन नंबर वाला पॉइंट है बहुत ही इंपॉर्टेंट और आपको समझना पड़ेगा क्या है। देखिए, उपरोक्त दोनों कक्षाओं के वार्षिक परीक्षा में प्रथम डेढ़ घंटे में ओएमआर आधारित यूनिट एक की परीक्षा तथा आगामी डेढ़ घंटे में यूनिट टू हेतु पूर्व निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार परीक्षा आयोजित की जाए। देखिए यहाँ पर जैसे कि आप लोगों का जो सिलेबस है, सिलेबस को 75% जो आपका सिलेबस था, इस सिलेबस को दो पार्ट में बांटा गया है। एक तो था आपका टर्म वन का और एक तो था आपका टर्म टू का। ये तो आपको याद भी होगा और पता भी होगा। देखिए सबसे पहले जिस सब्जेक्ट का आपका जिस दिन एग्जाम होने वाला, मान के चलिए कि मैथ का अगर आपका एग्जाम हो रहा है, ठीक है, किसका एग्जाम हो रहा है, मैथ का, तो सबसे पहले आपका क्या होगा, टर्म वन का एग्जाम होगा, ठीक है। और ये जो टर्म वन का जो एग्जाम होने वाला है ये आपका डेढ़ घंटा का होगा और कहाँ पर होगा, तो ओएमआर सीट पर होगा। और ये जो आपका ओएमआर सीट पर होने वाला है, चाहे किसी भी क्लास के हो आप लोग, क्लास एट से लेकर क्लास ट्वेल्व किसी भी क्लास के हो आप लोग, तो यही फंडा होने वाला है। तो सबसे पहले जो टर्म वन वाला है आपका, टर्म वन का जो एग्जाम होगा यहाँ पर डेढ़ घंटे का हो जाएगा और यहाँ पर ओएमआर सीट पर यहाँ पर होने वाला है। फिर आपका कुछ देर बाद और डेढ़ घंटा का जो आपका एग्जाम होने वाला है, ये एग्जाम होगा आपका टर्म टू का, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। यही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है। और जैसे कि पहले के नियम के अकॉर्डिंग चले तो क्लास एट से लेकर क्लास ट्वेल्व का यही फंडा है, यही नियम है। अगर आगे कुछ चेंज किया जाएगा तो अपडेट दिया जाएगा, उसी के अकॉर्डिंग बताया जाएगा। लेकिन अभी आप लोग इतना मान के चले कि क्लास एट का, नाइन का, टेन का, इलेवन का, ट्वेल्व का, सबका यहाँ पर ऑब्जेक्टिव भी होगा और सब्जेक्टिव भी होगा। क्योंकि मेरे पास बहुत सारे बच्चों का कमेंट्स आता है, जो जो बच्चे क्लास इलेवन से है उन लोग बोलते हैं कि सर मेरा सब्जेक्टिव होगा या फिर नहीं होगा। पहले तो सब्जेक्टिव नहीं होता था, लेकिन देखिए इस साल आप लोगों का होगा क्योंकि पहले ही नोटिफिकेशन में बता दिया गया है, ठीक है। और अगर मान के चलिए कुछ भी अपडेट मिलेगा तो आप लोगों को बताया जाएगा। फिर यहाँ पर फोर्थ नंबर में क्या लिखा गया है इस बात को समझिए। विषयवार मूल्यांकन एवं परिणाम दोनों यूनिट तथा आंतरिक मूल्यांकन प्रायोगिक मूल्यांकन में प्राप्त अंकों के आधार पर किया जाएगा। आपका यहाँ पर जो फाइनल जो आपका नंबर जो होगा ना, जो ऐड होगा हर एक सब्जेक्ट का, चाहे कोई सा भी सब्जेक्ट हो, हर एक सब्जेक्ट का जो यहाँ पर आपका नंबर बनने वाला है, जो आपका रिजल्ट बनेगा कैसे बनेगा, तो आपका जो दोनों टर्म का जो एग्जाम हो रहा है इसके नंबर को देखा जाएगा। जिसमें आपका प्रैक्टिकल है उसमें प्रैक्टिकल का नंबर जुड़ाएगा, जिसमें आपका प्रैक्टिकल नहीं है उसमें आपका इंटरनल असेसमेंट होता है तो इंटरनल असेसमेंट का भी नंबर जुड़ाएगा। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं क्या होने वाला है आपका तो यहाँ पर आपका यही होगा कि आपका जो दोनों टर्म में जो भी एग्जाम होगा, आपका जो भी नंबर लाएंगे उसको जोड़ा जाएगा, और जो भी आपका प्रैक्टिकल है या फिर जो भी आपका इंटरनल असेसमेंट है इसके नंबर को जोड़कर आपका फाइनल रिजल्ट बनेगा, जिसे आप लोग देख सकते हैं। हर एक सब्जेक्ट के यहाँ पर नंबर को जोड़ा जाएगा, फिर एक फाइनल रिजल्ट आपका बनने वाला है। फिर आगे देखिए, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि यहाँ पर क्लास एट का, नाइन का और इलेवन, ये जो तीन क्लास है इसका एग्जाम एक साथ स्टार्ट होगा, और यहाँ पर क्लास टेन और ट्वेल्व का एग्जाम यहाँ पर एक साथ स्टार्ट होगा। तो क्लास टेन और ट्वेल्व का जो एग्जाम स्टार्ट हो रहा है मार्च के अंतिम सप्ताह में हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर क्लास एट, नाइन और इलेवन का कब से स्टार्ट होगा, तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, अगर आप लोग इस चीज़ को देखेंगे तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए लिखा गया है बोर्ड एग्जाम, और यहाँ पर टर्म वन प्लस टर्म टू एक साथ, यहाँ पर एक साथ होगा, कोई दो मत नहीं है। यहाँ पर देखिए क्लास एट का, नाइन का और इलेवन का यहाँ पर मई जून में होने वाला है। कब होगा? मई जून में होने वाला है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है। और यहाँ पर क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का जो होने वाला है, क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का तो मार्च के अंतिम सप्ताह से होगा। मार्च के अंतिम सप्ताह से यहाँ पर होने वाला है। किसका किसका? क्लास टेंथ का और क्लास ट्वेल्थ का। और यहाँ पर एट, नाइन और इलेवन, ठीक है, एट, नाइन और इलेवन का कब होगा? तो मई जून दो हज़ार बाईस में होगा, जिसका आप लोग देख लीजिए यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। और ये जो अपडेट है आज के पेपर में भी दिया गया है। अगर आप लोग दैनिक जागरण पेपर को उठाकर देखेंगे तो वहां पर साफ साफ लिखा गया है, देख लीजिए यहाँ पर मैं दिखाई देता हूं आपको, देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि मई जून में होगी जैक की आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा। आप बोलेंगे कि सर ये जो आप बता रहे फेक है, ठीक है सर, देखिए ये अगर आप बोलेंगे फेक है तो ये जो पेपर में दिया गया है, पेपर वाला तो आप देख सकते हैं, पेपर वाला तो यहाँ पर जो पेपर में जो अपडेट है इसको तो आप मानेंगे ना, पेपर में साफ साफ लिखा गया कि मई जून में होगी जैक की आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा, जैसे कि यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। और देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी कि जैक द्वारा ली जाने वाली आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा अब मई जून में होगी। यहाँ पर आप लोगों को टाइम मिल रहा है, अच्छे तरीके से तैयारी करिए। पहले ये परीक्षाएं मार्च महीने में आयोजित की जाती थी। राज्य सरकार ने कोरोना काल में लंबे समय तक स्कूलों के बंद रहने की वजह से इस बार सत्र की अवधि बढ़ाने का निर्णय लिया है। थोड़ा सा आप लोगों का सेशन थोड़ा बढ़ रहा है। फिर यहाँ पर क्या है कि स्कूल स्तर पर होने वाली वार्षिक परीक्षा यानी कि सेमेटिव असेसमेंट टू भी मई जून माह में आयोजित की जाएगी। जैक की दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा मार्च के अंतिम सप्ताह में लेने का निर्णय लिया गया है। ऐसे ऐसा दूसरा बोर्ड की परीक्षाओं को ध्यान में रखकर लेने का निर्णय लिया गया है। तो कुछ इसी बेसिस पे आप लोगों का होने वाला है, आप समझ सकते हैं। और यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया जो आप लोगों का यहाँ पर एग्जाम का जो होने वाला है फंडा क्या है, यहाँ पर डेढ़ घंटा का सबसे पहले आपका ओ एम आर शीट पर टर्म वन का होगा, फिर डेढ़ घंटा आपका टर्म टू का होगा, और इसका जो टर्म टू वाला होगा इसके लिए आपको उत्तर पुस्तिका मिलेगा, और हो सके आपको ओ एम आर शीट अलग से मिले, उत्तर पुस्तिका अलग से मिले, तो ये भी जो भी होगा ये ये तो आपका सेकेंडरी बात हो गया, लेकिन जो यहाँ पर प्राइमरी बात है यही बात है, आपको इसी प्रकार से करना है। और ये आपका यहाँ पर डेट होने वाला है। और ये जो अपडेट है सर एकदम ऑफिशियल है, कोई फेक अपडेट नहीं है, जिसे आप लोग देख सकते हैं। इस तरह का जो अपडेट होता है एकदम रियल और जेन्युइन अपडेट होता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, और अगर कल मॉडल पेपर आ जाता है तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि मॉडल पेपर को किस प्रकार से डाउनलोड किया जाता है, फिर मैं आपको कंप्लीट मॉडल पेपर का सॉल्यूशन दूंगा एकदम ईजी और सिंपल लैंग्वेज में। अगर आप लोग एक बार पढ़ेंगे ना, कोई भी क्वेश्चन का आंसर आप अगर आप लोग एक बार पढ़ेंगे तो आपका कंप्लीट याद हो जाएगा, आपको दोबारा पढ़ने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो खैर कोई दिक्कत नहीं, देखते हैं कल क्या होता है, जो भी होगा देखा जाएगा। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।